हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं नबील है। आपने रिलीज किया अपना एक बड़ा update iOS 17.1 का पब्लिक स्टेबल वर्जन। ये काफ़ी बड़ा update है और इसके अंदर बहुत कुछ नया है, काफ़ी कुछ खास है, लेकिन यहाँ पे दो बड़े मेजर प्रॉब्लम जो है फिक्स किए है एप्पल ने। तो काफ़ी एक इंपॉर्टेंट update है, लेकिन आपको इमीडिएटली कूदना नहीं चाहिए किसी भी update को करने के लिए। पहले देख लो, समझ लो आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके बाद ही आप लोग जो है डिसाइड करो कि update आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए। बाकी इस वीडियो के अंदर आपको सारे डिटेल्स जो है इस update से रिलेटेड मिल जाएंगे। iOS 17.1 के साथ साथ एप्पल ने watchOS 10.1 भी इंट्रोड्यूस किया है, जिसके अंदर एप्पल वॉच से रिलेटेड कुछ फीचर्स है, उसके बारे में आगे आपको बताऊंगा। लेकिन watchOS 10 रिलेटेड वीडियो नहीं है तो उसका वीडियो अलग से बनाने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ एप्पल ने iPadOS 17.1 भी रिलीज कर दिया है विद सेम फीचर्स जो कि iOS में है। तो चलिए देखते हैं अभी ये update के बारे में सारे डिटेल्स। सबसे पहले देखते हैं ये update का साइज जो कि डेढ़ जीबी का है, तो अच्छा खासा बड़ा update है। ये काफी सारे नए फीचर्स है, काफी सारे इसमें चेंजेस है, काफी सारे फिक्सेस है, Bug Fixes भी काफी सारे इंपॉर्टेंट किए हुए एप्पल ने इसमें। तो ये चीज जो है काफी बड़ी यहाँ पे आपको देखने मिल रही है। Update से पहले मेरे iPhone 15 pro max के ऊपर जो ओएस वर्जन था वो था 17.0.3, ये पब्लिक स्टेबल वर्जन था। इसके अंदर अवेलेबल फ्री स्पेस थी 755.46 जीबी की और Build Number था 21A360। Update से पहले वाली बात है। Update से पहले का Modem Firmware था 1.00.03 और update के बाद यहाँ पे 17.1 आ चुका है, आपके सामने है ये चीज। और यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस देखेंगे तो 744.94 जीबी की है, यानी कि 10 से 11 जीबी अवेलेबल फ्री स्पेस घट गई है। आगे हम लोग चेक भी करेंगे Storage के अंदर जाके कि फिर से ये आई या नहीं आई, क्योंकि जैसे मैंने update किया उसके बाद स्क्रीनशॉट लेके रखा हूं मैंने आपके लिए, ताकि आपको बता सकूं कि update के बाद क्या हुआ मेरे फोन के साथ। Update के बाद का Build Number आप देख सकते हैं 21BAT, तो यहाँ पे ये नया Build Number आपको देखने मिलेगा। और update के बाद एक नया Modem Firmware भी यहाँ पे आपको देखने मिलेगा जो कि है 1.12.02। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हमारे वीडियो के स्पॉन्सर के बारे में बताना चाहता हूँ, जो है Wondershare Repairit, जिससे आप करप्टेड वीडियोस, फोटोज, फाइल्स और ऑडियो फाइल्स जो है वो सारी चीजें रिपेयर कर सकते हैं। Wondershare Repairit का इंटरफेस बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे बस आपको वीडियो रिपेयर अगर करनी है या कोई और टाइप की उसको सिलेक्ट कर लेना है। हम यहाँ पे वीडियो रिपेयर सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से करप्टेड वीडियो फाइल जो है इसमें हमको बस ऐड करना होता है और उसके बाद इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद ये फाइल यहाँ पे ऐड हो जाएगी और आपको रिपेयर पे टैप कर देना है। अगर ये फाइल ऐसे रिपेयर नहीं होती तो एडवांस मोड भी है रिपेयर करने का इसको। इसमें फोटो रिपेयर का भी ऑप्शन है, जिसमें आप अपनी करप्टेड फोटो ऐड करके एक ही क्लिक से रिपेयर कर सकते हो। कोई पीडीएफ या वर्ड डॉक्यूमेंट आपका करप्ट हो गया वो भी इससे रिपेयर हो जाएगा। कोई ऑडियो या एमपी थ्री फाइल आपकी करप्ट हो गई तो वो भी रिपेयर कर सकता है ये सॉफ्टवेयर। तो आपके पास कोई old black and white photo है या खराब हुई फोटो है उसको भी रिस्टोर या फिर कलराइज करना है वो भी पॉसिबल है इससे। और इनका AI photo repair tool भी है जो आप ऑनलाइन यूज कर सकते हैं अपने फोटोज को और वीडियोस को एनहांस करने के लिए। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये मेरी खराब फोटो है, इस पे काफी सारे स्क्रैचेस है, मैंने बस इसके ऊपर इसको अपलोड कर दिया और ये ऑनलाइन टूल ने इनके इसको कंप्लीटली रिपेयर कर दिया। Wondershare Repairit का डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से उस पर क्लिक करके इसका फ्री ट्रायल डाउनलोड इंस्टॉल करके ट्राई जरूर कीजिए। iOS 17.1 में जो सबसे पहली चीज, जो न्यू चीज आई है वो चेक कर लेते हैं। इसके लिए आपके पास iPhone 14 Pro, 14 Pro Max, 15 Pro या 15 Pro Max ये डिवाइसेस होने चाहिए, क्योंकि इनके अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले तब ये चीज काम करेगी। ये क्या चीज है, तो यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आप जाएंगे स्टैंड बाय में। स्टैंड बाय देखिए दूसरे फोन पे भी काम करता है, लेकिन यहाँ पे इन फोन पे जो नई सेटिंग आई है वो मैं बता रहा हूँ। इसके अंदर आप जब चले जाएंगे तो यहाँ पे जाना है आपको डिस्प्ले के अंदर और यहाँ पे आपको टर्न ऑफ डिस्प्ले का ऑप्शन देखने मिलता है। अब टर्न ऑफ डिस्प्ले के ऑप्शन में क्या है वो समझ लीजिए आप। सबसे पहला है ऑटोमेटिकली। जब ऑटोमेटिकली भी आप सेट करेंगे तो डिस्प्ले जो है इंटेलिजेंटली ऑफ हो जाएगा जब आपका आईफोन यूज में नहीं रहेगा और रूम डार्क रहेगा, यानी कि स्टैंड बाय पे आपने लगा दिया, आईफोन को आप यूज नहीं कर रहे और रूम जो है आपका वो डार्क है, अंधेरा है, यानी कि आप सो रहे हो बेसिकली। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है आफ्टर ट्वेंटी सेकंड्स का, यानी कि स्टैंड बाय पे अपने फोन लगा लिया और बीस सेकंड के बाद ऑटोमेटिकली जो है डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा। ये ऑटोमेटिकली वाली जो सेटिंग है जहाँ पे रूम डार्क होना चाहिए और आप आईफोन नहीं यूज करना चाहिए, वो वाली यहाँ पे अप्लाई नहीं होती, सीधा बीस सेकंड रुकेगा और डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा आपका। और थर्ड यहाँ पे सेटिंग है नेवर, यानी कि डिस्प्ले जो है कभी भी ऑफ नहीं होगा, वो स्टैंड बाय मोड में ही रहेगा। तो ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाले फोन्स के लिए है, बाकी फोन्स के लिए नहीं। लेकिन स्टैंड बाय मोड जो है सभी फोन्स के लिए, ये बात का ध्यान रख लेना आप। अब अगले सेट ऑफ चेंजेस जो आए दोस्तों वो आए हैं एप्पल म्यूजिक के अंदर। एप्पल म्यूजिक अगर आप इस्तेमाल करते हो तो आपको यहाँ पे जो फेवरेट्स का टैब होता है उसके अंदर ना सिर्फ सॉन्ग्स बल्कि एल्बम्स और प्लेलिस्ट को भी आप ऐड कर सकते हैं और आप एक फिल्टर ऐड कर सकते हो, इसमें आपके फेवरेट जो है वही आपकी लाइब्रेरी में दिखाई देंगे। मैं एप्पल म्यूजिक का इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन फिर भी आपको एक्सप्लेन करने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ, आप ट्राई कर सकते हैं अपने फोन में। एप्पल म्यूजिक का जो एल्बम कवर आर्ट होता है उसके अंदर भी नया एडिशन किया एप्पल ने और उसमें जो चेंज ऑफ कलर्स है वो रिफ्लेक्ट करेगा आपके म्यूजिक को आपकी प्लेलिस्ट में। हर प्लेलिस्ट के आखिर में सॉन्ग के सजेशंस भी जो है वो दिए जाएंगे ताकि उस म्यूजिक को आप अपनी प्लेलिस्ट में ऐड कर सके, उसका अपना फेवरेट बना सके, मतलब सिमिलर जो साउंड्स होंगे, सिमिलर जो सॉन्ग्स होंगे उनको। ये बात तो हो गई म्यूजिक की दोस्तों, और भी काफी सारे नए फीचर्स जो बताता हूँ आपको। वॉलपेपर अगर आप अपना चेंज करते हो और यहाँ पे ऐड अ न्यू वॉलपेपर में जाते हो और यहाँ पे जाते हो फोटो शफल के अंदर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पीपल के अलावा आपको यहाँ पे एल्बम का भी ऑप्शन देखने मिलता है। एल्बम में अपनी फेवरेट एल्बम या जो भी एल्बम आपने बना के रखी है अपनी फोटो गैलरी में उसको चूज कर सकते हो, वही फोटो जो है फोटो गैलरी में आपको नजर आएंगे। तो ये भी सही है, एक पर्टिकुलर पर्सन की नहीं बल्कि आप एक पर्टिकुलर एल्बम की फोटोज भी दिखा सकते हो अपने वॉलपेपर्स में। आप ये इंडियन यूजर्स के काम का नहीं है, लेकिन फिर बता देता हूँ, एप्पल होम के अंदर होम की सपोर्ट फॉर मैटर एक्सेसरीज भी एप्पल ने ऐड किया है। इस वाले अपडेट में एक इंपॉर्टेंट चीज जो एप्पल ने यहाँ पे पुश की है वो है iPhone 12 की सार वैल्यू का रेगुलेशन। मतलब iPhone 12 की सार वैल्यू ज्यादा होने की वजह से फ्रांस के अंदर इसको बैन करने की बात हो रही थी, लेकिन एप्पल ने इस वाले अपडेट के अंदर वो चीज को एडजस्ट कर दिया है। इसकी वजह से अब ये फोन को आप सेफली सिक्योरली यूज कर सकते हैं और आपके हेल्थ के लिए ये मुश्किलें पैदा नहीं करेगा। इस वाले अपडेट में ये तो सारे नए फीचर्स थे और iPhone 12 से रिलेटेड जो खबर थी वो मैंने आपको बताई, लेकिन अभी यहाँ पे जो Bug Fixes है वो समझ लीजिए क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। स्क्रीन टाइम का अगर आप इस्तेमाल करते हो तो स्क्रीन टाइम जो है सिंकिंग अक्रॉस ऑल डिवाइसेस जो है प्रॉपर्ली काम नहीं करता, उसको यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया, ये जरूरी चीज होती है। एक और बग यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया वो ये है कि सिग्निफिकेंट लोकेशन की जो प्राइवेसी सेटिंग है वो ट्रांसफर नहीं होती थी जब आप एक नया एप्पल वॉच सेट करते थे या पुरानी वॉच से नए एप्पल वॉच पे माइग्रेट करते थे, तो वो भी बग यहाँ पे सॉल्व हुआ है। एक और बग यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया है, मुझे तो वो फेस करने को नहीं मिला, लेकिन ये है कि इनकमिंग कॉल अगर आता है जब ऑलरेडी आप एक कॉल पे हो, यानी कि एक कॉल वेटिंग पे आपका, तो उसमें जो कॉलर का नाम है वो दिखाता नहीं था। वो कॉलर का नाम आपके फोन में कॉन्टैक्ट में स्टोर्ड है फिर भी दिखाता नहीं था, सिर्फ नंबर दिखाता, तो इसमें कुछ लोगों को मुश्किल आ रही थी। यही प्रॉब्लम इस वाले अपडेट में एप्पल ने सॉल्व किया है। अगला जो प्रॉब्लम यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया वो ये है कि रिंग टोन्स जो लोग खरीदते हैं या फिर कस्टम रिंगटोन बनाते हैं उनके रिंगटोन यहाँ पे दिखाई नहीं देते, तो वो भी जो प्रॉब्लम है यहाँ पे एप्पल ने फिक्स किया। अब आपके रिंगटोन्स आपके साउंड एंड हैप्टिक्स के अंदर रिंगटोन्स के अंदर दिखाई देंगे। कीबोर्ड की रिस्पॉन्सिवनेस में काफी इश्यूज थे, तो यहाँ पे उसको भी एप्पल ने फिक्स कर दिया इस अपडेट में। मुझे भी ये इशू आया था जहाँ पे मैं एच ए आई समझो लिखता तो यहाँ पे मेरा जो कीबोर्ड है वो एच आई ही टाइप करता, तो ये भी एप्पल ने प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स किया है। कार क्रैश डिटेक्शन से रिलेटेड iPhone 14 और 15 सीरीज के जो मॉडल है उसमें ऑप्टिमाइजेशन किया है ताकि प्रॉपरली वो काम करे। और यहाँ पे iPhone 15 सीरीज से रिलेटेड एक बड़ा इशू यहाँ पे एप्पल ने सॉल्व किया है, जहाँ पे इस टाइप का डिस्प्ले iPhone 15 यूजर्स को देखने मिल रहा था। बहुत लोगों को लग रहा था कि भाई फोन नया लिया और screen burn in हो गया, जो कि ओलेड डिस्प्ले में होता है, लेकिन ये screen burn in नहीं है, ये एक प्रॉब्लम था जो कि एप्पल ने इस वाले अपडेट से फिक्स कर दिया। अगर screen burn in वाला प्रॉब्लम होता तो यहाँ पे ये अपडेट से फिक्स नहीं होता, वो हार्डवेयर इशू होता। तो यहाँ पे इसमें कोई भी आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अगर ये प्रॉब्लम आ रहा है तो ये अपडेट कर लेना। अब यहाँ पे कुछ ऐसे भी बग्स है जो कि iOS 17.0.3 में मैं फेस कर रहा था, तो अभी चेक कर लेता हूँ एक बार को, लेकिन कुछ दिन के बाद जब इसका रिव्यू वीडियो बनाऊंगा तब उसके बारे में आपको प्रॉपर फीडबैक दे पाऊंगा कि वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। तो एक बग ये था कि जैसे ही हम लॉक स्क्रीन से कैमरा को लॉन्च करते बिना फेशियल अनलॉकिंग किए तो ये ब्लैंक हो जाता। अभी तो फिलहाल हो नहीं रहा है, कंप्लीटली ब्लैक स्क्रीन आती थी और उसको किल करके मुझे वापस से ऑन करना पड़ता था, मतलब फोन को किल करके नहीं, उस एप्लीकेशन को बाहर निकल के स्वाइप अप करके फिर उसके बाद कैमरा को जो है किल करके फिर से कैमरा को ओपन करने के बाद वो सॉल्व होता था। तो अभी तो फिलहाल ये नजर नहीं आ रहा, लेकिन रिव्यू में जरूर बताऊंगा मैं आपको, जो कि तीन चार दिन के बाद मैं बनाऊंगा इस अपडेट का। अगला जो प्रॉब्लम मुझे आ रहा था पिछले अपडेट के अंदर वो आ रहा था एयर ड्रॉप से रिलेटेड। तो यहाँ पे देख लेता हूँ मैं एक बार एयर ड्रॉप करके कि मेरे मैकबुक में प्रॉपरली एयर ड्रॉप काम कर रहा है कि नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं आवाज आई और ये प्रॉपरली ट्रांसफर हो गया, लेकिन मैं कुछ दिन यूज करके इसको आपको बताऊंगा कि ये अपडेट में फिक्स हुआ है या नहीं हुआ है। फिलहाल तो ये सही से काम कर रहा है, जो कि 17.0.3 में सही से काम नहीं कर रहा। और तीसरा प्रॉब्लम यहाँ पे था जो कुछ लोगों ने फेस किया था, मैंने फेस नहीं किया था, वो था ऑटो रिबूट। तो रात में फोन जो है ऑटोमेटिकली रिबूट हो जाता और वो चीज लोगों को समझ नहीं आती, तो वो लोग बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग में जाके या बैटरी में जाके यहाँ पे देखते तो उनको नजर आता कि भाई फोन रिबूट हुआ है। तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है, मुझे ऐसा कोई प्रॉब्लम आता है नहीं आता है, मैं रिव्यू वीडियो में आपको बताऊंगा अगेन। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं दोस्तों Storage के बारे में, क्या Storage घटी है या Storage बढ़ी है। जैसे हमने वहां पे देखा था स्क्रीनशॉट के अंदर, जैसे मैंने अपडेट किया तो मैंने चेक किया कि दस जीबी ग्यारह जीबी जो है Storage घट गई। अभी एक बार वापस से सेटिंग जनरल अबाउट में लेके चलता हूं मैं आपको, और यहाँ पे देखेंगे तो Storage जो है अवेलेबल फ्री स्पेस यहाँ पे घटा हुआ है। तो दस से ग्यारह जीबी का अवेलेबल फ्री स्पेस आपका घट सकता है, इस बात का ध्यान रख लेना आप लोग। लेकिन मुझे उम्मीद है कि जब इसका रिव्यू वीडियो बनाऊंगा उस टाइम पे ये वापस आ जाएगा, तो उस टाइम पे देखा जाएगा। आईफोन Storage में भी चलते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं कि इसके अंदर जो अदर्स वाला Storage है सिस्टम डेटा कितना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल नॉर्मल है, one point zero seven GB के आसपास है, दस जीबी ग्यारह जीबी पंद्रह जीबी भी जाता है तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन पच्चीस तीस चालीस सौ जीबी जाता है तो टेंशन लेने वाली बात है। ये फ्लक्चुएटिंग रहता है, जितना आप यूज करेंगे फोन को उतना ज्यादा ये जो है कम ज्यादा होते रहेगा। लेकिन मेरा ये प्राइमरी फोन है, मैं इसको बहुत देर यूज करता हूँ एवरी डे, मैक्सिमम टाइम इसी फोन पे गुजारता हूँ, तब भी ये एकदम स्टेबल है, तो ये एक सही चीज है। तो Storage रिलेटेड मुझे यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आई, एक्सेप्ट कि ये फोन अपडेट के बाद काफी Storage को अपनी लूज कर चुका है। अब यहाँ पे जनरल Performance तो देखिए गाइस, अभी it is too soon to comment, अभी तो कुछ बताया नहीं जा सकता। जो भी एप्लीकेशन मैं खोल सका, खोल के चेक कर सका, वो तो सही से काम कर रहे हैं, तो इस पे अभी फिलहाल मुझे कोई शक नहीं है, लेकिन हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम आ जाए बाद में जाके। बाकी अपने बेंचमार्क जो है कुछ ना कुछ कहानी अपने को बता देते हैं कि अपडेट के बाद जो है Performance घटी है बढ़ी है, तो वो चेक कर लेते हैं। यहाँ पे सीपीयू का बेंचमार्क की हिस्ट्री देख लेते हैं, बिफोर एंड आफ्टर मैं हमेशा करता हूँ। तो अपडेट से पहले था two nine nine single core, seven three seven five multi core score और अभी है two nine two seven, seven three five seven। तो ऑलमोस्ट देख सकते हैं आप सिमिलर Performance है, उन्नीस बीस का फर्क भी बोलना यहाँ पे मुश्किल है। और जीपीयू का स्कोर भी देख लेते हैं, जीपीयू की हिस्ट्री देख लेते हैं twenty seven thousand four twenty eight और अभी है twenty seven thousand two sixty four। तो अगेन उन्नीस बीस का भी फर्क यहाँ पे बताया नहीं जा सकता, सेम ही स्कोर निकल के आया, ये समझ लेना। तो Performance में होपफुली एप्पल ने कोई भी यहाँ पे कमी नहीं किया होगा, जैसे हमको बेंचमार्क में समझ में आ रहा है। मैं इससे तो सेटिस्फाइड हूँ फिलहाल। आईफोन का हीटिंग इशू, आईफोन के 15 सीरीज में, वो भी खास करके 15 प्रो और प्रो मैक्स में, 15, 15 प्लस में तो प्रॉब्लम था ही नहीं, 15 प्रो प्रो मैक्स के अंदर हीटिंग इशू जो है एप्पल ने 17.0.3 में ही सॉल्व कर दिया था। तो फोन का ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम तो मुझे नजर नहीं आ रहा। 15 प्रो मैक्स की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, बाकी 15 के नॉन प्रो मॉडल्स भी अपने पास है, उसमें तो इशू ऐसा है नहीं, इसमें था। लेकिन हाँ आउटडोर में जाएंगे तो ये फोन 14 pro max, 13 pro max जैसे ही अपनी जो ब्राइटनेस है वो डिम कर लेता है आउटडोर में, अगर आप कैमरा वगैरह ज्यादा यूज करेंगे। तो रही बात Green Screen के इशू की, तो Green Screen से रिलेटेड यहाँ पे इस वाले अपडेट के अंदर कोई फिक्स नहीं है। हाँ, वो screen burn in वाला जो इशू कुछ लोगों को आ रहा था उससे रिलेटेड फिक्स यहाँ पे एप्पल ने पुश किया है। Green Screen के बारे में एप्पल यहाँ पे बात बिल्कुल भी नहीं कर रहा है और कुछ भी नहीं बता रहा है। और सबसे ज्यादा फोन जो अफेक्टेड है Green Screen से वो है iPhone 13 प्रो, 13 pro max और iPhone 13 की सीरीज, मतलब iPhone 13 में है। 13 मिनी में मैंने इतना सुना नहीं, आपने सुना होगा तो मुझे कमेंट करके बताना। लेकिन सभी ओलेड डिस्प्ले वाले फोन्स को थोड़ा सा खतरा बना हुआ है आज भी Green Screen इशू का। मैं क्या करता हूँ, एक बार जो है अपने बाकी पुराने आईफोन पे, जैसे ये 13 प्रो मैक्स है और iPhone 13 है, 14 है, उनके ऊपर अपडेट करके देख लेता हूँ और उसके बाद जब रिव्यू वीडियो है तो उसमें आपको बताऊंगा Green Screen का इशू किसी में आया या नहीं आया। Network से रिलेटेड बात कर लेते हैं गाइस, तो अभी फिलहाल अगेन ये बताना जो है नामुमकिन है, क्योंकि अभी मैंने इस अपडेट को इंस्टॉल किया है, रात के आप देख सकते हैं 12 बजे के आसपास अभी टाइम हुआ है और यहाँ पे फिलहाल तो Network का Performance ठीक ही नजर आ रहा है, देख सकते हैं आप Network वगैरह है, लेकिन कुछ कॉल फेलियर का प्रॉब्लम आता है, कुछ आता है, तो वो रिव्यू वीडियो में अपडेट किया जाएगा आपको। एयर ड्रॉप वाला प्रॉब्लम मुझे उम्मीद है कि आपने सॉल्व कर दिया होगा, क्योंकि मुझे काफी इससे इशू फेस करना पड़ रहा था और मेरे मैक से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं था, आईफोन में था। जब मैं अपने आईफोन को रीबूट करता उसके बाद वो एयर ड्रॉप का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता। तो आईफोन के Network रिलेटेड प्रॉब्लम था पिछले वाले अपडेट के अंदर, जो कि बाद में आया, फेस करने पड़ा मुझे। इनिशियली वो था नहीं प्रॉब्लम, तो कभी कभी ऐसा होता है कि अपडेट करने के कुछ दिन के बाद प्रॉब्लम जो है वो सरफेस होते हैं, तो मैं आपको इसलिए रिव्यू वीडियो के अंदर सारी डिटेल्स दूंगा। तो क्या आपको iOS 17.1 का ये पब्लिक स्टेबल वर्जन, ये बड़ा अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? देखिए बताता हूँ, बहुत ही सिंपल है। अगर आपके पास iPhone 12 है तो आपको ये अपडेट करना चाहिए, क्योंकि इसकी जो सार वैल्यू है वो एप्पल ने इससे कंट्रोल में लाया। लेकिन फिर भी आप रिव्यू वीडियो का इंतजार कर लीजिए, दो तीन दिन में आपको वो देखने मिल जाएगा। तो इसमें कोई Green Screen वगैरह तो नहीं आ रहा है, वो चेक कर लेंगे हम लोग। अगर आपके पास iPhone 15 सीरीज का फोन है, खासकर 15 प्रो, प्रो मैक्स, तो आप बिंदास अपडेट ये कर सकते हो कि आपका फोन वारंटी में है, जिसका भी फोन वारंटी में अपडेट कर सकता है, लेकिन कोई प्रॉब्लम आएगा नहीं आएगा वो देखना है, तो रिव्यू का इंतजार करो। iPhone 15 प्रो, प्रो मैक्स की बात मैं इसलिए कर रहा हूं यहाँ पे क्योंकि वो जो screen burn in वाला प्रॉब्लम मैंने आपको बताया वो इन्हीं डिवाइसेस के अंदर देखने मिल रहा है। तो अगर आपको वो प्रॉब्लम आ रहा है तो अपडेट कर लो, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। iPadOS 17.1 भी जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था एप्पल ने रिलीज किया है, तो इसमें एक्जैक्टली सेम फीचर्स है, इसमें आपको कोई भी चीज डिफरेंट नजर नहीं आएगी, सेम Bug Fixes है और सारी चीजें सेम है। लेकिन watchOS 17.1 जो है इसमें वो डबल टैप वाला फीचर एप्पल वॉच सीरीज 9 और वॉच अल्ट्रा 2 के लिए आ चुका है, तो उसका इंतजार करना, मैं उसकी वीडियो बना के आपको बताऊंगा। इसमें काफी सारे आपको नई चीजें देखने मिल जाएगी, लेकिन वो सब चीजें अगले वीडियो के। तो बस यही थी कहानी दोस्तों iOS 17.1 की। ये था What's New वाला वीडियो, लेकिन इसका जो रिव्यू वीडियो है उसका इंतजार करना, वो आपको जरूर मैं बताऊंगा बना के इंशाल्लाह 2 से 3 दिन बाद या 4 दिन बाद कि कैसा रहा पूरा प्रॉपर मेरा इसके साथ एक्सपीरियंस इंक्लूडिंग battery life. उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.